हेलो दोस्तों, welcome to Toppers Village. दोस्तों आज अपना Logarithm, logarithmic function या फिर Logarithm का तीसरा video lecture है। तो इससे पहला जो video lecture था उसमें हमने बेसिक्स कवर किया था, फिर दूसरे वाले में हमने लॉगरिदमिक इक्वेशंस और इनइक्वलिटीज सोल्व करना सीखा था। आज हम इस लेक्चर में देखेंगे logarithmic function का graph, डोमेन, रेंज, ये सब क्या क्या होते हैं ना, और उसके कुछ क्वेश्चंस भी कर लेंगे। डोमेन रेंज को हिंदी में बोलते हैं हम क्या, प्रांत और परिसर। डोमेन मतलब प्रांत और रेंज मतलब परिसर। कुछ नहीं होता, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। डोमेन मतलब हम उसमें क्या रख सकते हैं, इनपुट, और रेंज मतलब उसका क्या आंसर निकल सकता है, आउटपुट। ठीक है, तो exponential के साथ में इसको समझेंगे। exponential अभी तक मैं बोलता है exponential या Logarithm, ये दोनों एक दूसरे के या तो दोस्त होंगे या दुश्मन होंगे। आज हम देख ही लेंगे कि ये क्या है। तो शुरू करते हैं। exponential function और logarithmic function एक दूसरे के इनवर्स फंक्शंस है। ठीक है, फंक्शन क्या होता है, फंक्शन भी अभी देख लेंगे फंक्शन क्या होता है। इनवर्स फंक्शन क्लास ट्वेल्थ मैथमेटिक्स में जाके एक टर्म आती है इनवर्स फंक्शन। इनवर्स फंक्शन में क्या होता है, जैसे एक मशीन है, ऐसे कोई मशीन है ना, यहाँ पे समझो कि ये इधर से इनपुट डाला और इधर से आउटपुट निकला। ठीक है, ऐसे कुछ मशीन काम करती है ये। तो ये एक फंक्शन हो गया एफ, है ना, एफ, एफ ऑफ एक्स, आप कुछ भी ऐसे ऐसे बोल सकते हो। तो एक मशीन का, इस फंक्शन का जो इनवर्स फंक्शन होगा वो एक दूसरी टाइप की मशीन होगी, जिसको हम एफ यहाँ पे माइनस वन और यहाँ पे एक्स लगा देते हैं। इसकी पावर माइनस वन मत समझना, ये लिखने का तरीका है, ये है एफ इनवर्स। तो ये मशीन क्या करती है, जैसे मान लो इधर आपने अल्फ़ा डाला तो बीटा निकला, अब इसमें क्या होगा, इसमें हम बीटा डालेंगे तो वापस वो अल्फ़ा बना देगा, समझ गए ना। जैसे इधर से गन्ना डालोगे तो वो उसका जूस निकलेगा। अब ये मशीन क्या है, इसमें आप जूस डालोगे ना तो वापस गन्ना बना देगा। ये होता है इनवर्स फंक्शन। ठीक है, यहाँ पर इसकी पावर माइनस वन मत समझना, one upon f of x ऐसे मत समझना। इनवर्स फंक्शन ये होता है, इसमें जो इनपुट डालते हो फंक्शन में वो इसकी आउटपुट होती है इनवर्स की, और जो फंक्शन का आउटपुट होता है ना बीटा, वो एफ इनवर्स की इनपुट होती है बीटा। तो ऐसे काम करता है ये इनवर्स फंक्शन। और क्या होता है इनवर्स फंक्शन के अंदर, इन दोनों के मेन चीज़ मैं बता रहा हूँ, ऐसे इसके अंदर भी डीप में नहीं जा रहे, मेन चीज़ मैं बता रहा हूँ। इन दोनों का जो ग्राफ होता है ना, इसका ग्राफ और इसका ग्राफ, इन दोनों के जो ग्राफ होते हैं वो एक दूसरे के मिरर इमेज होते हैं, है ना। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ मिरर इमेज। अब मिरर इमेज किस में होते हैं, इन y बराबर x लाइन। ये y बराबर x लाइन पता है कहाँ पे होती है, ये यहाँ पर होती है। देखो ये x एक्सिस, ये y एक्सिस, तो y बराबर x लाइन यहाँ पे होती है, ये लाइन अपनी y बराबर x। अगर ये f ऑफ एक्स, इसका ग्राफ मान लो यहाँ पे कुछ समझो कि इस टाइप का बन गया, तो अब इसकी मिरर इमेज लेंगे तो उसका इसकी मिरर इमेज के ये किस में बन गया, ये दूसरे क्वाड्रेंट में बना ना, तो इसकी मिरर इमेज चौथे क्वाड्रेंट में आएगी। ये इसने आके किसको टच किया, वाई एक्सिस को, तो ये इसका ग्राफ कुछ ऐसा बन जाएगा, समझ गए ना। यहाँ पे आप वो कांच रख दो जिस-, जिसमें हम चेहरा देखते हैं ना आंखें, तो वो कांच यहाँ पे रखोगे ना, तो अब ऑब्वियसली इस टाइप की जो शेप है उसका, इसका मिरर इमेज मतलब दर्पण प्रतिबिंब हिंदी में बोले तो उसका ऐसा बन जाएगा, समझ गए। तो ऐसे हम क्या करेंगे, exponential का ग्राफ बनाएंगे, फिर ये एक दूसरे की इन्वर्स है, तो Logarithm का ग्राफ क्या होगा, इस exponential के ग्राफ का मिरर इमेज, मिरर इमेज किसमें, मिरर कौन है, मतलब दर्पण कौन है, ये y बराबर x लाइन। तो ऐसे हम ग्राफ आसानी से समझ सकते हैं। तो शुरू करते हैं exponential function. Exponential function क्या होता है, ऐसा होता है f of x equal to exponential है, मतलब किसी की पावर क्या, ऐसे, तो ये होगा ए की पावर एक्स। ध्यान रखना यहाँ पर जो ए है वो कांस्टेंट है और एक्स वो वेरिएबल है। जैसे यहाँ पे एफ ऑफ एक्स है ना, तो एक्स की वैल्यू अगर आप चेंज करोगे तो ये पावर चेंज होती रहेगी, ये ए चेंज नहीं होगा, ठीक है। तो और logarithmic function क्या होता है, ऐसा होता है f of x equal to log of x. अब इसमें बेस ए है ना, तो इधर भी मैं बेस ए ले लेता हूँ समझने के लिए। तो ये अपना कौन सा exponential function और ये logarithmic function, दोनों में बेस की ज़रूरत पड़ती है। बेस इसमें यहाँ दिखता है और बेस इसमें यहाँ पर दिखता है। इनको हम एफ ऑफ एक्स को वाई बोल देते हैं ताकि ग्राफ आसानी से बन जाए। एक्स इनपुट है और वाई आउटपुट है, तो एक्स की चीज़ें, अ, डोमेन में आ जाएगी और वाई की चीज़ें रेंज में आ जाएगी। ये क्या बन गया, वाई बन गया। अब इनका ग्राफ बनाते हैं। अब थोड़ा सा यहाँ पे समझना, ये जो ए है ना, इनके बेस पर कंडीशंस होती है। क्या कंडीशंस होती है, इनका दोनों का बेस है ना, एक, एक साथ बता देता हूँ। दोनों का जो बेस है वो होना चाहिए, ए है, है ना, ए वो जीरो से बड़ा होना चाहिए और जो ए है वो वन के बराबर नहीं होना चाहिए, ठीक है। ए जो है वो जीरो से बड़ा होना चाहिए, भले ही ये ए हो या फिर ये ए हो, और ए वन के बराबर नहीं होना चाहिए, भले ये हो या फिर ये हो, ठीक है। ये ऑलरेडी हम लेक्चर वन से डिस्कस करते आए हैं, तो नई चीज़ नहीं है, ठीक है। अच्छा, अगर ऐसा है तो जैसे एक ही, एक ही जो ज़िंदगी है ना, उसके दो टुकड़े हो गए। यहाँ पर दिख रहा है ए ग्रेटर देन जीरो है, तो ये देखो जीरो यहाँ पर है, वन के बराबर नहीं है तो वन भी काम की चीज़ है, ये वन हो गया। तो ए अगर जीरो से बड़ा है और वन के बराबर नहीं है तो ए की ज़िंदगी के दो टुकड़े हो गए, वो वैल्यूज़ जो कि जीरो से वन के बीच में है या फिर वन से ज़्यादा है, ठीक है। तो ये जो ए है वो जीरो से वन के बीच वाला हो सकता है, मतलब जैसे zero point one, zero point two ऐसे, या फिर वन से ज़्यादा वाला हो सकता है, वन, वन, वन तो नहीं होगा, one point one, one point two या फिर टू, थ्री, फोर, फाइव, टेन, कुछ भी हो सकता है बेस, ठीक।
हम्म तो हम क्या करेंगे, इसके जो ग्राफ है ना वो दो तरीके से बनता है। इधर की ये वाले ये वाले नंबर अगर आपने ले लिए बेस के तौर पे तो ग्राफ अलग बनेगा, और अगर इधर वाले नंबर ले लिए तो ग्राफ अलग बनेगा। पहले मैं ये मेन चीज़ मतलब जो आसान है ना, सबसे आसान वो ले लेता हूँ, ये वन से ज़्यादा वाला। तो सबसे पहले मैं ग्राफ बनाऊंगा y बराबर एक की पावर x का, और यहाँ पर जो बेस है a वो मैं ले रहा हूँ एक से बड़ा। बेस क्या ले रहा हूँ मैं, एक से बड़ा। तो इस केस में ग्राफ बनेगा कुछ ऐसा, ऐसे ग्राफ बनेगा इसका। आप खुद भी रख के देख सकते हो। यहाँ पर ए की वैल्यू दो ले लो, तो जैसे फॉर एग्जांपल y बराबर टू की पावर x, अब जो टू है वो वन से ज़्यादा है ना, तो टू की पावर x का ग्राफ ऐसा बनेगा। टू यहाँ पे x की जगह जीरो डालोगे तो ये वाला पॉइंट मिल जाएगा हमें जीरो कोमा वन। फिर x की जगह वन डालोगे तो वन कोमा टू, फिर दो डालोगे तो दो का स्क्वायर चार हो जाएगा, तो फिर टू कोमा फोर, फिर तीन डालोगे तो दो की पावर तीन आठ हो जाएगा, तो तीन कोमा आठ, ऐसे चार कोमा सोलह, ऐसे ऊपर ऊपर बढ़ता रहेगा। फिर बहुत आगे तो इसकी स्पीड बहुत ख़तरनाक हो जाएगी। इधर की तरफ नेगेटिव वैल्यूज डालोगे तो ये देखो, आप x की वैल्यू नेगेटिव डाल रहे हो तो टू की पावर नेगेटिव हो जाएगी, उससे पूरा आंसर नेगेटिव नहीं होगा, है ना, ये नंबर उल्टा हो जाएगा। जैसे पावर नेगेटिव हो तो, तो नंबर उल्टा हो जाता ना, वैसे आंसर इसका नेगेटिव नहीं होगा। तो देखो ये वाई एक्सिस ये आंसर बताता, आउटपुट बताता है ये, तो आउटपुट हमेशा पॉजिटिव ही आएगा, लेकिन फिर वो वन से छोटा हो जाएगा, मतलब इतना सा आ जाएगा, इस जीरो से वन के बीच में आ जाएगा ये। ये अपना जीरो है, इधर अपना माइनस इन्फानाइट है और इधर अपना इन्फानाइट है। ये वाई एक्सिस का इन्फानाइट इधर है और ये वाई एक्सिस का माइनस इन्फानाइट इधर है, ठीक है, ऐसा हो गया। चलो अब एक और ग्राफ बना लेते हैं। जब बेस ले लेते हैं वन से छोटा, तो y बराबर एक की पावर x का अगेन मैं एक ग्राफ बनाऊंगा। हमने इधर वाला बेस तो ले लिया वन से ज़्यादा वाला, अब जीरो से वन वाला बेस ले लेते हैं। तो जो a है that belongs to zero to one, ठीक है, इससे अलग बनेगा ग्राफ। कैसा बनेगा बनाते हैं इसको। आप एग्जाम्पल के तौर पे ऐसे ले सक, ले सकते हो y बराबर वन बाई टू की पावर x। अभी वन बाई टू है ना, वो जीरो से वन के बीच में आ गया। तो इसके अंदर आप आपको खुद को ही समझ में आ रहा है यार कि x की वैल्यू अगर मैं बढ़ाऊंगा ना तो वन बाई टू की पावर बढ़ेगी, कुल मिला के इसका आंसर छोटे से छोटा होता रहेगा। तो इसका मतलब ये है कि इसका ग्राफ इस बार गिरता रहेगा, गिरता रहेगा, डिक्रीजिंग बोलते हैं इसको हम। तो ऐसा ग्राफ बन जाएगा। इसका कैसा था, इंक्रीजिंग, ऐसा बढ़ रहा था, और इसका क्या है, डिक्रीजिंग, ऐसे गिर रहा है। ये वाला पॉइंट क्या होगा, यहाँ पर क्या है, x की वैल्यू जीरो है तो इसमें जीरो डालोगे, वन बाई टू की पावर जीरो तो वन बन जाएगा। तो ये पॉइंट क्या है, zero comma one. Graph increasing हो या डिक्रीजिंग हो, ग्राफ हमेशा जीरो कोमा वन से तो पास होगा ही होगा। हाँ, बेस अगर वन से बड़ा है तो इंक्रीजिंग ग्राफ, बेस अगर वन से छोटा है तो डिक्रीजिंग ग्राफ। ये ग्राफ किसका हुआ, y इक्वल टू एक की पावर एक्स, exponential का ही ये ग्राफ है, लेकिन इस बार बेस वन से छोटा है तो डिक्रीजिंग बन गया, ठीक। तो ये सारी चीज़ें कवर।
अच्छा चलो डोमेन रेंज इसकी बाद में देखें, पहले लॉग, अब लॉग को निपटा लेते हैं। तो यहाँ पर मैं दो ग्राफ बनाऊंगा लॉग के भी, वही बेस के ज़िंदगी के दो पार्ट है, जीरो से वन या फिर वन से ज़्यादा। तो इस बार मैं ग्राफ बनाऊंगा y equal to, red pen से बना लेते हैं इस बार अलग, y equal to log of x at base a, ठीक है, इसका ग्राफ बनाएंगे। और इस बार जो बेस है ना ए, यहाँ पर बेस क्या है वन, वन से बड़ा, तो इधर भी मैं ले लेता हूँ ए ग्रेटर देन वन, ठीक। अब समझो इसको ध्यान से, ये बन गया अपना वाई एक्सिस, एक्स एक्सिस, ठीक है, ये एक्स एक्सिस और ये वाई एक्सिस हो गया। देखो दोस्तों ये ए की पावर एक्स है, ये log of x at base a है। मैंने क्या बोला था अभी, exponential और logarithmic function एक दूसरे के इनवर्स फंक्शन होते हैं, दुश्मन होते हैं, दोस्त नहीं होते हैं, पैरेलल चलते हैं हमेशा। जैसे पटरियाँ चलती है ना, रेल की पटरियाँ हमेशा साथ साथ चलती है लेकिन कभी भी मिलती नहीं है, वैसे ये है exponential Logarithm, इनको समझना हो तो ये हमेशा साथ साथ चलेंगे, ठीक है। कभी किसी में डाउट हो तो आप दूसरे में कन्वर्ट करके समझ सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन ये एक दूसरे के क्या है, दुश्मन है, इनवर्स फंक्शन है, एक दूसरे को काटते हैं ये। जैसे अंडर रूट को स्क्वायर काटता है तो अंडर रूट का आ, क्या बोलते हैं, इनवर्स फंक्शन हो गया स्क्वायर, वो थोड़ा टेक्निकली और समझेंगे तो समझ आ जाएगा। वैसे ही ये है। तो अगर आप exponential का ग्राफ बना लेते हो ना तो Logarithm का आराम से बन जाएगा। कैसे, एक दूसरे की मिरर इमेज है ना, एक दूसरे की मिरर इमेज। तो हमने जैसे ये ग्राफ बना लिया, अब इसकी मिरर इमेज ले लेंगे। किस में लेंगे मिरर इमेज, किस में ले, किस में लेते हैं, y equal to x line में। ये लो y equal to x line यहाँ पे है, ठीक है। अब आ, ये तो है exponential का ग्राफ, हम चाहते हैं लॉग का ग्राफ, तो लॉग का ग्राफ है तो ये y equal to x line मैंने यहाँ पे बना दी, y equal to x और ये भी y equal to x, ठीक है। तो अब लॉग का ग्राफ कैसा बनेगा, इसकी इसकी मिरर इमेज ले लेंगे। देखो मिरर इमेज कैसे लेंगे, जो जो पार्ट फर्स्ट क्वाड्रेंट में है, है ना, ये ये वाला ये वाला पार्ट वो फर्स्ट क्वाड्रेंट में आ जाएगा, लेकिन ये ऊपर था ये इधर नीचे आ जाएगा मिरर इमेज के बाद। इसकी क्या लेनी है हमें, मिरर इमेज, ठीक है। तो ये फर्स्ट क्वाड्रेंट वाला इस लाइन के ऊपर है, वो फर्स्ट क्वाड्रेंट में आ जाएगा लाइन के नीचे। तो ये ऐसे ऊपर बढ़ रहा है तो ये अब इधर की तरफ बढ़ने लग जाएगा ऐसे, ठीक है। इसका मिरर इमेज आ गया। फिर अब ये ये इसके पीछे की तरफ ये जो पूंछ बनी हुई है ना, ये ये किस क्वाड्रेंट में है, दूसरे क्वाड्रेंट में। तो दूसरे क्वाड्रेंट वाली चीज़ मिरर इमेज होने के बाद में चौथे क्वाड्रेंट में चली जाएगी। तो ये ऐसे आता आता ये वाई एक्सिस से स्टार्ट होके एक्स एक्सिस की तरफ बढ़ रहा है ये, है ना, नेगेटिव साइड में। तो अपने वाले में क्या होगा, ये वाई एक्सिस से स्टार्ट होके एक्स एक्सिस की तरफ बढ़ रहा है, तो इसमें उल्टा हो जाएगा, एक्स एक्सिस से स्टार्ट होके वाई एक्सिस की तरफ बढ़ेगा, ये ऐसे बन जाएगा ग्राफ इसका, ठीक है। तो इसकी मिरर इमेज क्या होगी, ऐसे बन जाएगी, ऐसे इधर की तरफ। तो मैंने यहाँ पे बनाई दी। तो ये ग्राफ किसका हो गया, log of x at base a, जब बेस क्या है वन से बड़ा।
ठीक है, तो अब हम दूसरा ग्राफ बना लेते हैं, y equal to log of x at base a, इसका ग्राफ बनाएंगे। इस बार जो बेस है ना ए, वो इसमें तो वन से बड़ा ले लिया, इस बार वन से छोटा और जीरो से बड़ा। जीरो से छोटा तो ले ही नहीं सकते, वो डिफाइन ही नहीं है वो। हाँ, इसका ग्राफ कैसा बनेगा, तो इस बार इसमें भी बेस क्या था, वन से छोटा, इसमें भी बेस वन से छोटा, तो इसका इन्वर्स होगा ये वाला, तो इसकी मिरर इमेज से ये बन जाएगा हमें। इसकी क्या लेनी पड़ेगी हमें, मिरर इमेज। ठीक है, तो ये अपना वाई एक्सिस, ये एक्स एक्सिस, देखो कैसा बनेगा। <clears throat> वही वापस यहाँ पे लाइन बना ली मैंने एक, y equal to x line, इधर भी y equal to x line. तो इस इसमें देखो ये जो पार्ट है ना, ये ये सेकंड क्वाड्रेंट में है, ये यहाँ से ले वाई एक्सिस से चालू होके ऐसे ऊपर बढ़ गया, वाई एक्सिस की तरफ ही बढ़ गया, ये वाई एक्सिस ऊपर जा रहा है तो ये भी ऊपर जा रहा है, तो सेकंड क्वाड्रेंट वाला चला जाएगा चौथे क्वाड्रेंट में, फोर्थ क्वाड्रेंट में। ये वाई एक्सिस वाई एक्सिस से चालू होके वाई एक्सिस की तरफ ही ऊंचा ऊंचा हो गया, तो ये इस बार एक्स एक्सिस से चालू होके एक्स एक्सिस की तरफ ही बढ़ जाएगा चौथे क्वाड्रेंट में, तो इसका ग्राफ कुछ ऐसा बन जाएगा। समझ गए ना। इसकी मिरर इमेज, इस पोर्शन की मिरर इमेज इधर की तरफ ऐसे बन जाएगी। अब हम इधर आते हैं, ये पार्ट यहाँ से ये ये फर्स्ट क्वाड्रेंट वाला, देखो ये जो पार्ट है ना, ये वाला पार्ट <clears throat> इतना सा जो पार्ट है वो इस अपना जो मिरर है ना y equal to x line, इसके ऊपर की तरफ है, मिरर इमेज के बाद में ये नीचे की तरफ आ जाएगा, और ये पार्ट नीचे की तरफ है, मिरर इमेज के बाद में ये ऊपर की तरफ चला जाएगा। तो ये ऐसे खिसकता खिसकता एक्स एक्सिस के पैरेलल हो गया, तो फिर ये भी ऐसे खिसकता खिसकता वाई एक्सिस के पैरेलल हो जाएगा, ऐसे बन जाएगा। तो ये किसका ग्राफ हो गया, again y equal to log of x at base a का ग्राफ हो गया, और इसका बेस क्या है, वन से छोटा। <clears throat> ये दोनों ग्राफ exponential के दोनों graph zero comma one zero comma one से गुजरते थे। अपने लॉग वाले दोनों ग्राफ है ना, लॉग वाले दोनों ग्राफ एक्स एक्सिस के इस पॉइंट से गुजर रहे हैं। ये पॉइंट कौन सा है, ये जीरो कॉमा वन था ना, देखो यहाँ पे जीरो कॉमा वन। तो मैंने क्या बोला था, ये इन्वर्स फंक्शन क्या करते हैं, जैसे इस इधर में आप गन्ना डालोगे तो ये जूस निकलेगा, तो इन्वर्स क्या करता है, फिर जूस डालोगे तो वापस गन्ना बना देगा। तो वैसे ये है, इसमें आपने जीरो डाला तो वन बन गया, इधर आप वन डालोगे तो जीरो बन जाएगा। ये एक्स, जो एक्स की वैल्यूज़ है वो इनपुट, वाई की वैल्यूज आउटपुट, ये भी क्या हो गया, वन कोमा जीरो हो जाएगा यहाँ पर। इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग की बात करें, ये इंक्रीजिंग था जब बेस वन से बड़ा होता है, तो ये भी क्या है, इंक्रीजिंग है, देखो ऐसे वैसे बढ़ रहा है।
ये लाइन है ना कभी भी इस एक वाई एक्सिस को टच नहीं करेगी, ये जो ग्राफ है ना वो कभी भी वाई एक्सिस को टच नहीं करेगा। तो ऐसे बोल सकते हो कि ये जो वाई एक्सिस है ना वो इस लॉग वाले ग्राफ की वो है टेंजेंट है, लेकिन कहाँ पर टेंजेंट मतलब जो टच करके गुजरे, लेकिन ये वाई एक्सिस तो कभी टच ही नहीं करेगा इसको, इन्फिनाइट पे टच करेगा, मतलब बहुत नीचे जाएंगे ना तो ये दोनों एक दूसरे के बहुत ऐसे करीब आ जाएंगे, लेकिन कभी भी ये ग्राफ इस वाई एक्सिस को टच नहीं करेगा। तो वाई एक्सिस को बोलेंगे इस ग्राफ की एसिम्टोट। एसिम्टोट होता है ना, मैं लिख देता हूँ एसिम्टोट। एसिम्टोट एक ऐसी लाइन होती है जो कि कर्व को इन्फिनाइट पे टच करे, ठीक है, और जो कहीं पे यहाँ कहीं पे टच कर ले वो तो टेंजेंट होती है। तो जैसे इसकी, इसकी एसिम्टोट क्या है, एक्स एक्सिस। ये ग्राफ आता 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 एक्स एक्सिस को कहीं पे इन्फिनाइट पे टच करेगा, मतलब करेगा ही नहीं, इन्फिनाइट कभी मिलता ही नहीं है तो करेगा ही नहीं। तो ऐसे इसकी भी एसिम्टोट एक्स एक्सिस है, इसकी एसिम्टोट, इसकी एसिम्टोट वाई एक्सिस है, तो वही बात है। तो ये दोनों ग्राफ आप याद रख सकते हो। लॉग के ग्राफ ऐसे होते हैं, जैसे लाइन का ग्राफ आपने पढ़ा है, पैराबोला का पढ़ा है, वैसे ही साइन, जैसे साइन थीटा का पढ़ा है, कोस थीटा का पढ़ा है ना ग्राफ, वो साइनसोइडल वेव्स बनती है ना साइन थीटा में, वैसे ही ये ग्राफ है, वैसे आपको उन्हीं तरीके से इनको याद रखना है। exponential के दो ग्राफ होते हैं ये ऐसे, लॉग के भी दो ग्राफ होते हैं ऐसे, ठीक है दोस्तों। तो अब हम इनकी डोमेन रेंज देख लेते हैं। तो डोमेन रेंज फिर से कोई बड़ी बात नहीं है, देखो मैं ऐसा आसान भाषा में बता देता हूँ। डोमेन एंड रेंज, इधर भी डोमेन एंड रेंज, ठीक है। डोमेन मतलब प्रांत हिंदी में, और रेंज मतलब परिसर, ठीक है, हिंदी में हो गया ये। और इनको आसान भाषा में समझो तो डोमेन मतलब होता है इनपुट, इनपुट की औकात क्या है। रेंज, रेंज मतलब आउटपुट, आउटपुट मतलब हमें कहाँ मिलेगा, आउटपुट की क्या औकात है, औकात मतलब हद है ना, हद, लिमिट समझ लो आप। तो डोमेन प्रांत या इनपुट, ये एक्स के बारे में बात करता है, और रेंज आउटपुट, आउटपुट ऑब्वियसली यार यहाँ पर आप कुछ रखोगे तो वाई आउटपुट हो जाएगा ना, इसकी वैल्यू किसके बराबर है, वाई के बराबर है, तो आउटपुट मतलब वाई की बात कर रहे हैं। तो देखो बहुत बातें हो गई घुमा फिरा के, अब एक्चुअल में काम करते हैं। तो डोमेन मतलब एक्स, एक्स की वैल्यूज कहाँ से कहाँ तक जा रही है, भले ही ये ग्राफ ले लो या फिर ये ग्राफ ले लो, exponential के दोनों ग्राफ देखो ध्यान से, इन दोनों ग्राफ्स में जो ग्राफ है ना, ग्राफ ये, ये या ये, इसका एक्स एक्सिस के अलोंग, एक्स एक्सिस के अनुदिश कितना फैलाव है ये देख लो। ये, या फिर सबसे बढ़िया है कि आप ऊपर से लाइट डालो, ऊपर से लाइट डालोगे तो जो ग्राफ की छाया होगी ना, छाया वो एक्स एक्सिस पे पड़ेगी, तो एक्स एक्सिस पे कितनी बड़ी छाया पड़ रही है वही उसकी डोमेन है, मतलब एक्स की चीज़ें क्या क्या हम पुट कर रहे हैं। तो आप देखोगे ये ग्राफ एक्स की तरफ माइनस इन्फिनाइट से जाके इधर आगे से आगे फैलता रहेगा। हाँ, इसके ऊपर बढ़ने की रेट ज़्यादा हो जाएगी, लेकिन ये आगे धीरे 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 आगे बढ़ता रहेगा।
तो आप यहाँ से लेके यहाँ तक कुछ भी पुट कर सकते हो। तो इसकी जो डोमेन है ना, प्रांत परि क्या बोलते हैं, इनपुट एक्स की वैल्यूज़, वो माइनस इन्फानाइट से इन्फानाइट तक हो जाएगी। तो इसका क्या हो गया, माइनस इन्फानाइट से इन्फानाइट, ठीक है। ये इंटरवल की फॉर्म में बोल दिया। इसको आप आर भी बोल सकते हो, आर मतलब रियल नंबर, सारे रियल नंबर आ गए ना यार, दुनिया भर के सब आ गए इसके अंदर, माइनस इन्फानाइट से इन्फानाइट में सब आ जाते हैं। अच्छा, अब इसके इसकी बात करते हैं रेंज की, परिस, परिसर की, आउटपुट। आउटपुट मतलब वाई के अकॉर्डिंग कितना फैलाव है ग्राफ का। तो देखो ये है वाई एक्सिस, है ना। तो अगर आप इधर से इधर से ऐसे लाइट डालोगे तो ग्राफ की छाया वाई एक्सिस पे कितनी बड़ी पड़ेगी, ठीक है, वही क्या हो जाएगा, परिसर हो जाएगा, मतलब रेंज हो जाएगा। तो आप देखो ये जो ग्राफ है ना, कभी भी एक्स एक्सिस को टच कर टच तो करेगा नहीं, तो ये बहुत करीब आ जाएगा, बहुत करीब आएगा तो इसकी जो छाया है ना वो जीरो के करीब पहुंच जाएगी यहाँ पर, है ना। इधर से अगर आप लाइट डालोगे तो इस पोर्शन की इस पोर्शन की छाया वाई एक्सिस पे बहुत करीब यहाँ तक जाएगी, लेकिन क्या छाया जीरो पे पड़ जाएगी? नहीं पड़ेगी, क्योंकि ग्राफ एक्स एक्सिस को कभी टच ही नहीं करेगा, तो उसकी छाया भी कभी भी जीरो पे नहीं पड़ेगी। इस पोर्शन की छाया इधर से लाइट डालोगे तो यहाँ पे पड़ेगी, तो यहाँ से लेके यहाँ तक पूरा कवर हो जाएगा ये, मतलब इस इसका exponential का जो आंसर है ना वो जीरो से लेके इन्फानाइट तक सब आ जाता है। तो जीरो पे, लेकिन जीरो नहीं आएगा, याद रखना इसका आंसर कभी भी जीरो नहीं आता। तो इसका जो आउटपुट है वो हो गया जीरो से लेके इन्फानाइट, जीरो भी नहीं है इन्फानाइट भी नहीं है। ये इंटरवल है, लिखने का तरीका है। ये मैंने स्मॉल ब्रैकेट लगाया, इसका मतलब जीरो को इंक्लूड हमने नहीं किया, जीरो को शामिल नहीं किया। इन्फानाइट को तो कभी भी कोई भी बंदा शामिल नहीं कर सकता, तो इन्फानाइट पे आ जाएगा। अब चलो इस पे आते हैं, इन दोनों पर आते हैं, है ना। इनकी डोमेन रेंज देखते हैं। डोमेन डोमेन क्या होगा, इनपुट, इनपुट बोले तो एक्स की वैल्यूज़। ये ग्राफ देखो, इसका एक्स एक्सिस के अलोंग फैलाव क्या है, यहाँ से लेके यहाँ तक, क्योंकि इस पोर्शन की जो छाया है ना वो एक्स एक्सिस पे यहाँ पे पड़ेगी और इस पोर्शन की छाया यहाँ पे पड़ेगी। लेकिन ये ग्राफ कभी भी वाई एक्सिस को तो टच करेगा नहीं, तो इसकी छाया कभी भी ओरिजिन मतलब मूल बिंदु पे नहीं पड़ेगी। तो इसकी जो छाया है वो जीरो से आगे से स्टार्ट होगी, जस्ट आगे से, यहाँ से होके फिर इसकी छाया तो यहाँ पे पड़ी जाएगी। तो जीरो से लेके इन्फानाइट, ये इसका क्या हो गया, डोमेन हो गया। इस ग्राफ में देखो, ये फिर इस ग्राफ में देखो, इस पोर्शन की छाया यहाँ पड़ेगी, इस पोर्शन की छाया यहाँ पड़ेगी, तो डोमेन हो गया जीरो से इन्फानाइट। और वैसे भी यार डोमेन मतलब एक्स की वैल्यूज़, हमने पहले देखा था कि ये जो एक्स है ना वो जीरो से ज़्यादा होना चाहिए, ये एक्स बेस की तो दो कंडीशन है वो हमने यहाँ पे लिखी ली, ये कंडीशंस। इस एक्स पे भी हमने कंडीशन पिछले दो लेक्चर्स में पढ़ते आए हैं कि जो एक्स है वो जीरो से ज़्यादा होना चाहिए, तो वही तो बात है, जीरो से ज़्यादा, जीरो से इन्फानाइट। अब रेंज की बात करें, रेंज मतलब वाई एक्सिस के अलोंग कितना फैलाव है इसका, तो देखो ये नीचे से उठ के ऊपर तक जा रहा है, है ना। रेंज मतलब नीचे ऊपर कितना कवर करता है, डोमेन मतलब दाएं बाएं कितना कवर करता है। तो इसमें भी देखो इसका जो ग्राफ है वो नीचे से ऊपर की तरफ जा रहा है, तो पूरा नीचे से ऊपर सब कुछ कवर कर लिया इसने। ये हाँ, इधर इस बार इसके दाईं तरफ जाने की रेट ज़्यादा होगी, लेकिन धीरे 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 ऊपर बढ़ता रहेगा, धीरे धीरे, ऐसा नहीं कि एकदम सीधा हो जाएगा।
धीरे धीरे ये ऊपर बढ़ता रहेगा। तो इसका आंसर आएगा फुल नीचे से लेके फुल ऊपर तक, माइनस इन्फानाइट से लेके इन्फानाइट तक, ठीक है, माइनस इन्फानाइट से इन्फानाइट। तो ये दोनों के ग्राफ हो गए और डोमेन रेंज हो गए। याद रखना इनके graph, डोमेन रेंज अपने आप याद हो जाएंगे। दोस्तों अब एक दो क्वेश्चन कर लेते हैं। तो पहला क्वेश्चन ये है कि find the domain of function f of x equal to, ये है function log of twelve minus x at base x minus two. तो इसको मैं y लिख लेता हूँ। वैसे हमें डोमेन ही निकालनी है, डोमेन मतलब क्या, x की, x पर क्या लिमिटेशन है। तो इसका ग्राफ ग्राफ की तरफ नहीं जाएंगे हम, इसको बिना ग्राफ बनाई इसका डोमेन निकाल लेंगे। तो उसके लिए हमें कंडीशंस याद होनी चाहिए, ट्वेल्व माइनस एक्स और यहाँ पे एक्स माइनस टू। कंडीशंस पता है ना कौन सी कंडीशंस की बात कर रहा हूँ मैं। ये जो बेस है ना बेस, इस पर दो कंडीशन लगती है। यहाँ पर बेस कौन है इस बार, एक्स माइनस टू। तो बेस पे दो कंडीशन कौन सी लगती है, ये जो बेस है वो आ, क्या होना चाहिए, जीरो से बड़ा होना चाहिए ना, जीरो से बड़ा, ग्रेटर देन ग्रेटर देन जीरो। साथ ही साथ जो बेस है वो नॉट इक्वल टू वन होना चाहिए, ठीक। तो इस पर दो कंडीशन लगा देंगे हम। फिर इसका काम हो गया, अब ये बचा, इस पर एक कंडीशन लगती है कि ट्वेल्व माइनस एक्स जो है ना, ये वाला जो नंबर है वो जीरो से बड़ा होना चाहिए। इन दोनों को सोल्व कर लेंगे, इन दोनों को, तीनों को है ना, एक दो तीन, तीन कंडीशन है। चलो इसको लगाते हैं। ये क्या है, x minus two, base greater than zero, तो ये this is greater than zero, एक ये हो गई। Base not equal to one, तो x minus two is not equal to one. फिर ये twelve minus x greater than zero, solve करें, दो को उधर भेज दिया तो एक्स ग्रेटर देन टू, दो को उधर भेज दिया तो x is not equal to three, x को उधर भेज दिया, एक्स माइनस का ना, एक्स को उधर भेज दिया तो ट्वेल्व ग्रेटर देन एक्स, इसको थोड़ा सीधा कर लें तो एक्स लेस देन ट्वेल्व हो गया। तो ये क्या कह रहा है, देखो ये तीनों कंडीशंस एक ही क्वेश्चन में लग रही है, इस क्वेश्चन में लग रही है। तो हमें कोशिश ये करनी पड़ेगी हम ऐसा कोई आंसर बताएं जो कि इन तीनों को सेटिस्फाई करता हो साइमल्टेनियसली, एक साथ एक ही टाइम पे तीनों को सेटिस्फाई करता हो। तो हमें तीनों का कॉमन पोर्शन देखना पड़ेगा। तो सबसे बढ़िया कि आप वो नंबर लाइन बना लो एक, ये दो, ये तीन, ये बारह, एक नंबर लाइन बना ली। ये कह रहा है दो से ज़्यादा, दो के बराबर नहीं है, दो से ज़्यादा है, तो ऐसे बन जाएगा। ये कह रहा है तीन के बराबर नहीं, कुछ भी ले लो, तीन के बराबर नहीं तो कुछ भी ले लेंगे, लेकिन तीन पे हम ऐसे छोड़ देंगे। फिर क्या है, ट्वेल्व से छोटा, तो ट्वेल्व यहाँ पर है, ट्वेल्व से छोटा तो इधर की तरफ आ जाएगा। तो अब आप देख लो यार कि कौन सा पोर्शन इसमें, इसमें, इसमें तीनों पार्ट्स में आ रहा है। तो देखो ये लाइन, ये लाइन और ये लाइन, ये पोर्शन है तीनों में आ रहा है। फिर बीच में टूट गया, तीन पर टूट गया। फिर ये लाइन, ये लाइन और ये लाइन, ये फिर से यहाँ पे कॉमन हो रहा है, ठीक है। इधर दो ही लाइन है, इधर भी दो ही लाइन है, तो ये बन जाएगा अपना आंसर, x बिलोंग्स टू दो से लेके तीन तक, टू टू थ्री, यूनियन फिर तीन से बारह, थ्री टू ट्वेल्व, ऐसे हो गया। ये क्या हो गया, एक्स, एक्स बिलोंग्स टू ना, एक्स मतलब क्या है, इनपुट, और एक्स मतलब क्या है, डोमेन, डोमेन की चीज़ें हैं। तो ये क्या हो गया, इसका डोमेन हो गया। इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो, डोमेन को ऐसे भी लिख सकते हो, डोमेन इक्वल टू दो से बारह, सीधा बोल दो दो से बारह, दो से बारह, लेकिन तीन को छोड़ना पड़ेगा, एक ही पॉइंट हटाना ना तीन, तो इसको माइनस ऐसे एक सेट समुच्चय के रूप में एक, एक एलिमेंट वाला जो सेट है ना वो हमने इसमें से माइनस कर दिया। तो ये दोनों एक ही बात है, दो से तीन, तीन से बारह ऐसे बोलो, या फिर दो से बारह माइनस तीन कर दो, बात एक ही है। एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं, एक बढ़िया सा एग्जाम्पल और है। अपने पास में फंक्शन है, आ, समझो कि ऐसे है कि क्वेश्चन ये है कि find domain and range of three raise to power x plus three raise to power y equal to three. ये क्वेश्चन है, three raise to power x plus three raise to power y equal to three, ये क्वेश्चन है। इसमें डोमेन रेंज निकालना है। डोमेन का मतलब क्या है, एक्स की वैल्यूज़, रेंज का मतलब क्या है, वाई की वैल्यूज़। तो अगर हम ये बता दें कि इस क्वेश्चन में, इस इक्वेशन के रूप में दे रखा है, यहाँ पे फंक्शन देने का तरीका अलग था, स्टाइल ही अलग है। ये सारी एक्स की चीज़ें एक तरफ और ये एफ ऑफ एक्स मतलब वाई एक तरफ। इसमें इसकी स्टाइल अलग है, इसमें एक्स की चीज़ें एक तरफ नहीं है, एक्स और वाई मिक्स है इसके अंदर। वैसे इसको बोलते हैं एक्सप्लिसिट फंक्शन, मतलब अलग अलग है। इसको बोलते हैं इम्प्लिसिट फंक्शन, ये एक साथ है, मतलब एक, एक दूसरे में गुथे हुए हैं, एक्स और वाई अलग अलग हम नहीं, नहीं निकाल सकते। तो ऐसे क्वेश्चन को देखो कैसे करेंगे। ये बात तो है यार कि ये जो डोमेन है ना एक्स, अगर हम एक्स की वैल्यू निकाल लेंगे ना, जैसे एक्स कहाँ से कहाँ बिलोंग कर रहा है, तो एक्स और वाई में कोई अंतर थोड़ी है यार। आप वाई को उठा के यहाँ पे रख दो, एक्स को यहाँ पे रख दो, तो कोई फ़र्क ही नहीं पड़ेगा, पता ही नहीं चलेगा कि क्वेश्चन चेंज हुआ है, है ना। थ्री की पावर वाई प्लस थ्री की पावर एक्स बराबर थ्री, बात एक ही है। तो मैं ओनली एक्स निकालूंगा, रेंज ऑटोमेटिकली वही आ जाएगा सेम टू सेम। रेंज मतलब वाई की चीज़ें होती है, लेकिन एक्स और वाई की स्थिति में कोई फ़र्क नहीं है, मतलब सेम ही है, है ना, एक ही बात है। थ्री की पावर एक्स बोलो या थ्री की पावर वाई बोलो, अगर आप इसको थ्री की पावर वाई बोलोगे तो इधर थ्री की पावर एक्स आ जाएगा, बात एक ही है। तो मैं पूरा दिमाग लगा के एक्स कहाँ से कहाँ बिलोंग कर रहा है ये निकालूंगा। तो अगर मैं पूरा दिमाग लगा के वाई कहाँ से कहाँ बिलोंग करूँगा वो निकालूंगा, तो एक्स का आंसर वाई का आंसर सेम ही आएगा, क्योंकि दोनों की परिस्थितियाँ सेम है, सर्कमस्टांसेस सेम है। तो चलो मैं एक्स निकालने की कोशिश करूँगा। कैसे, एक्स को फंसा दूंगा मैं, देखो कैसे। अच्छा क्वेश्चन है, इसको अच्छे से समझो। ये क्या है, थ्री की पावर वाई, इसको उधर भेज दिया, एक्स को उधर भेज दिया, थ्री माइनस थ्री की पावर एक्स, ठीक है। अब ये ध्यान से देखो ये क्या है, थ्री की पावर वाई, ये है एक exponential, चरघातांकी है, exponential एक्सप्रेशन है, है ना, दिखने में exponential जैसा है। तो इस exponential को अगर मैं हटाऊंगा तो क्या बन जाएगा, लॉग बन जाएगा, क्योंकि exponential और लॉग एक दूसरे के क्या होते हैं, इनवर्स फंक्शन होते हैं, दुश्मन होते हैं। मतलब सीधी सी बात यह कि एक चीज़ को इधर से उधर ट्रांसपोज करूँगा ना तो वो एक दूसरे में कन्वर्ट हो जाते हैं। exponential उधर जाके लॉग या फिर लॉग उधर जाके exponential में कन्वर्ट हो जाता है। तो वैसे ही ये है, थ्री की पावर वाई इसको उधर भेजूँगा तो exponential अपना बेस मतलब तीन इसको लेके उधर चला जाएगा, तो यहाँ पे क्या बचेगा, वाई बचेगा। ये exponential का बेस क्या है, तीन, तो उधर जाके exponential क्या बन जाएगा, लॉग बन जाएगा, तो लॉग लॉग बन जाएगा। लॉग का बेस क्या होगा, यहाँ पे जो exponential का बेस है ना वही होगा, कितना, तीन, तो तीन। उधर पहले से कौन सा ये नंबर है तो वो अपना चुपचाप यहाँ पे इसके अंदर फिट हो जाएगा ऐसे, ठीक है। इस तीन को ना, बेस तीन को उधर भेजूंगा तो ऐसा बन जाएगा। आपने छोटी क्लासेस में पावर को तो उधर भेजना सीख लिया, वाई को उधर भेजूंगा तो इसकी पावर वन बाई वाई बन जाएगा। ये अब हायर क्लासेस में यही तो अंतर है, हम बेस को भी उधर भेज सकते हैं, तो exponential उधर जाके क्या बन जाएगा, लॉग, लॉग का बेस थ्री बन जाएगा ऐसे, ठीक है। अब देखो एक्स फंस गया, ये देखो वाई फ्री हो गया। अब ये क्वेश्चन आपको ऐसा नहीं लग रहा, ये y this equal to this, y अकेला और लॉग के अंदर एक्स फंसा हुआ, वैसे ये है वाई अकेला और लॉग के अंदर एक्स फंसा हुआ। अब इसको बचाएंगे, बचाते बचाते एक्स आ जाएगा, कहाँ से कहाँ तक बिलोंग कर रहा है। लॉग इसका बेस तीन है तो बेस पर तो कोई कंडीशन हम लगाएंगे नहीं, तीन है ना, तीन जीरो से बड़ा है और वन के बराबर नहीं है, तो एक ही कंडीशन लगेगी इस बार इस पर। बेस तो कांस्टेंट है, इस पर कोई कंडीशन नहीं, वेरिएबल यहाँ पर है तो इस पर कंडीशन लग जाएगी। क्या कंडीशन लगेगी कि three minus three raise to power x should be greater than zero, log के अंदर जो भी नंबर है वो ग्रेटर देन जीरो होना चाहिए। इसको सोल्व करें तो थ्री की पावर एक्स को उधर भेज देता हूँ तो ऐसा बन जाएगा थ्री ग्रेटर देन थ्री की पावर एक्स हो गया। तो इसको थोड़ा सा इंटरचेंज कर लेता हूँ, मतलब इसको थोड़ा वेरिएबल लेफ्ट साइड में आ जाएगा तो समझने में मेरे को थोड़ा सही लगता है। इसको इधर लिख लिया थ्री की पावर एक्स, थ्री उधर ग्रेटर देन का लेस देन हो गया, थ्री की पावर वन, ये जो थ्री था ना उसको मैंने थ्री की पावर वन लिख लिया। अब देखो पिछले जस्ट पिछले लेक्चर में मैंने आपको एक चीज़ बताई थी, ये इनइक्वलिटी है ना, इनइक्वलिटी असमीका है ये। तो इसको समझाने के लिए मैंने देखो हाँ ये चीज़ लिखी थी कि आप कुछ भी चेंज करो, exponential लगाओ, exponential हटाओ, लॉग लगाओ या लॉग हटाओ, अगर बेस एक से बड़ा है तो साइन ऑफ इनइक्वलिटी चेंज नहीं होगा, अगर बेस वन से छोटा है तो चेंज होगा। यहाँ पर बेस क्या है, what is the base, base यहाँ पर तीन है, तो जो यहाँ पे जो बेस है थ्री वो वन से बड़ा है, और ये भी थ्री की पावर एक्स, ये थ्री की पावर वन, exponential exponential, मैं exponential हटा रहा हूँ और बेस है एक से बड़ा, तो ये थ्री और ये थ्री हट जाएगा, यहाँ पे क्या बचेगा एक्स और ये क्या बचेगा one. Sign of inequality change होगा क्या? नहीं होगा, तो ये लेस देन का लेस देन ही आ जाएगा। तो क्या आ गया एक्स लेस देन वन। तो नंबर लाइन पे समझोगे तो वन यहाँ पे, एक्स वन से छोटा है तो यू बन जाएगा, और वन से छोटा तो कितना भी छोटा हो सकता है, माइनस इन्फिनाइट तक छोटा हो सकता है, ठीक है। तो एक्स कहाँ से कहाँ तक आ गया, x belongs to minus infinite से लेके वन तक। वन को इंक्लूड नहीं करना क्योंकि खाली है यहाँ पे, यहाँ पे इक्वल का साइन नहीं है, इन्फिनाइट को कभी हम करते नहीं इंक्लूड। तो ये आ गया एक्स है, ये x belongs to minus infinite to one. अगर हम शुरुआत से वाई को फंसाने में लगे रहते हैं तो वाई भी यही आ जाता है, क्योंकि एक्स और वाई में तो कोई अंतर ही नहीं है ना, ये हम पहले डिस्कस कर चुके हैं। तो वाई बिलोंग्स टू भी माइनस इन्फिनाइट से वन आ जाता, ठीक है ना। मतलब मैं पता नहीं क्या कहना चाह रहा हूँ, यहाँ पे थ्री की पावर एक्स आता तो यहाँ पे थ्री माइनस थ्री की पावर वाई आ जाता, यहाँ पे वाई फंस जाता, यहाँ पे भी वाई आ जाता, यहाँ पे वाई वाई वाई, तो वाई में आंसर आ जाता, ये आ जाता। तो ये तो है डोमेन, है ना, और ये है रेंज। तो आई होप ये आपको समझ में आ गया। आज का लेक्चर अपना इतना ही है। आज के लेक्चर में हमने ग्राफ देख लिए, इन दोनों के डोमेन रेंज देख लिए, क्वेश्चन भी कर लिए, ठीक है। तो अब लॉग के अंदर कम ही चीज़ें बचती हैं, तो अब मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर। आ, कुछ बची कुछ चीज़ें जो डिफरेंशिएशन इंटीग्रेशन की चीज़ें हैं ना, वो और देख लेंगे। तो थैंक यू वेरी मच.